आमें आज भी ऐसे लोग जरूर हैं जिन्हें पता रहता है कि सामने वाला उनसे जूट बोल रहा है और वो कुछ भी नहीं कहते हैं वो चुप चाप ही उनकी बाते सुनते हैं बिना कुछ कहें और मन ही मन मुस्कराते हैं और ये कहते हैं कि अगर तुम्हें जूट बोलने से तसली मिलती है तो ठीक है जूट ही बोलो वो इनसान दिल के कमजोर नहीं होते हैं वो इनसान बेवकूफ नहीं होते हैं जो आपसे कुछ कहनी पाते हैं बलकि वो इनसान बहुत ही जादा समझदार होते हैं अगर आपको जूट बोलने में खुशी मिल रही है तो वो आपको ये बोलकर आपको परिशान कर दे या वो ये बोलकर आपको शर्मिंदा कर दे कि उन्हीं पता हैं कि आप जूट बोल रहे वो आपके जूट में खुश हो जाते ही